नमस्ते, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं हूं डॉक्टर Ashutosh Pandey और आज हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज वाले जो वीडियो की सीरीज है उसके क्रम में दूसरे वीडियो के साथ हाजिर हैं और इसमें हम आज बात करने वाले हैं forest resources की। जी हाँ, हमें छह रिसोर्सेज को बारी-बारी से देखना है और उनमें से पहला है forest resource. Forest resource के बारे में बताने से पहले एक चीज बता दूं कि जो भारत में forest कवर है वो forest प्लस ट्री कवर 2019 के डेटा के अनुसार 24.56% है पूरे देश के एरिया का। तो हम अब बात करेंगे forest resources की और उनका डिटेल में अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। forest क्या है, क्यों महत्वपूर्ण है, ये समझना जरूरी है। धरती का लगभग एक तिहाई हिस्सा वनों से आच्छादित है। ऐसे क्षेत्र जो ट्री स्पीशीज द्वारा डोमिनेट किए जा रहे हों, उन हिस्सों को या उन कम्युनिटीज को हम forest कह देते हैं। forest बायोडायवर्सिटी यानी जैव विविधता का एक बहुत बड़ा स्टोर हाउस है और मनुष्यों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वहां से बहुत सारी सर्विसेज हमें मिलती हैं। हालांकि आने वाली स्लाइड्स में हम कुछ सर्विसेज और प्रोडक्ट्स जो हमें प्लांट्स या ट्रीज से मिलते हैं forest में, उन पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है FAO, वो forest को कैसे डिफाइन करता है, आइए पहले उसे समझते हैं। तो समझते हैं कि forest को डिफाइन कैसे किया जाता है। फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन की ग्लोबल forest resources असेसमेंट में जो रिपोर्ट आई उसमें उन्होंने forest को डिफाइन करने की कोशिश की। उन्होंने बताया कि forest इंक्लूड करेगा नेचुरल forest को और forest प्लांटेशंस को। It is used to refer to land with a tree canopy cover of more than 10% and area of more than 0.5 hectare. याद रखने वाली बात है, ट्री कैनोपी क्या होती है इसको एक बार समझते हैं। तो अगर मान लो जैसे वर्टिकल में इसको हम नापते हैं तो सपोज कि किसी ट्री के ऊपर ऊपर अगर सोलर सन है, सूर्य चमक रहा है, तो उसकी जो रोशनी पड़ेगी बिल्कुल सीधी और जितने एरिया को वो ढक लेगा, उसकी परछाई ढक लेगी उस ट्री की, वो उसका कैनोपी कवर हम कह सकते हैं। और ये जो क्राउन है, कई बार इसको भी कैनोपी के टर्म्स में हम देखते हैं। तो this is how it is defined. इसको आप थोड़ा और डिटेल में देख लीजिएगा। और forest जो है वो डिटरमाइन करते हैं, बोथ डिटरमाइंड होते हैं by both presence of trees and absence of other predominant land uses. तो ट्रीज का होना जरूरी है, ट्री स्पीशीज का होना जरूरी है और दूसरे तरह के जो प्लांटेशंस हैं उनका एब्सेंस भी होना चाहिए। The tree should be able to reach a minimum height of five metres और जो ट्रीज हैं उनकी कम से कम जो हाइट है वो पाँच मीटर तो होनी चाहिए। इस टर्म में इंक्लूड किया जाता है forest used for purposes of production, protection, multiple use और कंजर्वेशन। अब कंजर्वेशन में क्या होता है, forest होंगे जो नेशनल पार्क्स में या नेचुरल रिजर्व्स में, बायोस्फीयर रिजर्व्स में, या फिर जो भी प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क है उसके अंदर, as well as forest stands और एग्रीकल्चरल लैंड्स, जैसे विंड ब्रेक्स बना रखे हैं अगर, या शेल्टर बेल्ट्स बने हुए हैं ट्रीज के द्वारा, तो इनमें इनको हम जोड़ेंगे। अपितु उसका कंडीशन है कि जो विड्थ है वो कम से कम 20 मीटर की तो होनी चाहिए शेल्टर बेल्ट्स या विंड ब्रेक्स की। और रबर वुड भी इसमें आएंगे, जो रबर वुड प्लांटेशन किए जाते हैं, कॉर्क ओक स्टैंड्स भी इसके अंदर शामिल होंगे। इसके अंदर क्या शामिल नहीं होगा, तो इसमें एक्सक्लूड किए जाते हैं stands of trees established primarily for agricultural productions. For example fruit tree plantation अगर है तो इसमें हम एक्सक्लूड कर देंगे, उसको शामिल नहीं करते। और इसी तरीके से tree planted for agro forestry systems भी कई बार इस डेफिनेशन में शामिल नहीं किए जाते। तो बात करते हैं, जो हम कुछ फंक्शंस की बात कर रहे थे जो forest से हमें मिलते हैं, तो उनमें एक है प्रोडक्टिव फंक्शन। प्रोडक्टिव फंक्शन का मतलब क्या है? Production of wood, fruits and a wide variety of compounds such as resins, alkaloids, essential oil. अब जानते हैं एसेंशियल ऑयल परफ्यूम बनाने में यूज किया जाता है, लेटेक्स एंड फ्रॉम फार्मास्यूटिकल्स। तो ये सारे प्रोडक्टिव फंक्शन है हमारे forest के। दूसरा है प्रोटेक्टिव फंक्शन, इसके अंदर आता है कंजर्वेशन ऑफ सॉइल। जैसे जहां भी प्लांट्स होंगे, forest होगा, वहां पर अगर मान लो सॉइल है तो उसको वो जड़ें पकड़ कर रखती हैं। तो अगर बारिश हो रही है तो जो रन ऑफ है उसकी वजह से जो मिट्टी का कटाव होता है उसको रोकने में forest मदद करते हैं। forest ड्रॉट को प्रिवेंट करते हैं और विंड से शेल्टरिंग भी करते हैं। ड्रॉट से कैसे बचाएंगे forest? इस तरीके से बचाते हैं कि जैसे जहां भी forest होता है वो रेन वाली जो हवाएं हैं उनको रोकता है और बारिश करने के लिए वहां पर विवशता लाता है, मतलब उन हवाओं को विवश करता है कि वहां बारिश हो, ऐसा भी forest के साथ होता है। तो इसलिए ये ड्रॉट को भी से भी बचाने का काम forest करते हैं। फिर है regulative function that involves absorption, storage and release of gases. इसमें आप जानते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का जो रिलीज है, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस जो माध्यम बनते हैं, तो एक रेगुलेटरी फंक्शन भी, रेगुलेटिव फंक्शन भी है forest का। इसी के साथ साथ वाटर को रेगुलेट किया जा रहा है, इवेपोट्रांसपिरेशन और बहुत सारे और मेथड्स हैं। इसके अलावा मिनरल एलिमेंट्स और रेडिएंट एनर्जी को भी रेगुलेट करता है हमारा forest. तो ये जो रेगुलेटिव फंक्शंस हैं वो एटमॉस्फेरिक और टेम्परेचर कंडीशंस को इम्प्रूव करते हैं और इसकी वजह से जो हमारा इकोनॉमिक और एनवायरमेंटल वैल्यू है किसी भी लैंडस्केप का वो एनहांस हो जाता है। Forest इफेक्टिवली रेगुलेट करते हैं ग्लोबल बायोजियोकेमिकल साइकिल्स को और ख़ास तौर पर उसमें भी कार्बन जो साइकिल है, कार्बन साइकिल को ये ज़्यादा प्रभावित करता है। हाइड्रोलॉजिक साइकिल को भी ये प्रभावित करेंगे और साथ-साथ में ऑक्सीजन साइकिल का भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रोल है forest का इन्हें प्रभावित करने में। तो अब बात करते हैं कि क्या ऐसे थ्रेट्स हैं forest के लिए जो हमें ध्यान देना चाहिए। तो पहला है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन या वनोन्मूलन, जिसमें हम forest resources को ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं, उन्हें काट डालते हैं, नष्ट कर डालते हैं। इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। डिफॉरेस्टेशन के पीछे और भी वजहें हैं। बढ़ती हुई जनसंख्या, उनकी जो नीड्स हैं वो बढ़ रही हैं, फूड उनको ज़्यादा चाहिए, तो एग्रीकल्चरल लैंड का एक्सपेंशन हो रहा है। तो एग्रीकल्चरल लैंड के एक्सपेंशन कहाँ करेंगे आप? तो मोस्ट ऑफ द केसेस में जो नेचुरल forest है उनको हम काट करके वहाँ पर forest की जगह एग्रीकल्चरल लैंड को लैंड यूज में लेना शुरू कर देते हैं। तो डिफॉरेस्टेशन एक बहुत बड़ा इशू हमारे सामने है। इसके अलावा है forest फायर, जंगलों में आग लग जाना। जंगलों की आग जो होती है वो मैन मेड भी हो सकती है, नेचुरल भी हो सकती है। पिछले एक दो सालों में आपने भारत सहित और भी देशों में, जैसे ऑस्ट्रेलिया में forest फायर की बहुत सारी घटनाओं को नोटिस किया होगा। अमेजन के जंगलों में भी बहुत लंबे समय तक आग लगी रहने की घटनाएं हमारे सामने आए दिन आती रहती हैं। तो forest फायर कई बार कई लोग ऐसा भी क्लेम करते हैं कि जानबूझकर लगाई जाती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लैंड को एक्वायर किया जा सके। तो आ, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि आर्सन्स यानी कि मैन मेड forest फायर्स भी काफ़ी हद तक देखी जाती रही हैं। तो हम उसके डिटेल में नहीं जाएंगे इतना। तो ये भी एक थ्रेट है forest के लिए, forest फायर। इसके अलावा ओवरग्रेजिंग, ओवरग्रेजिंग यानी कि जो आपके ऐसे एनिमल्स हैं जो ट्रॉफिक लेवल टू पर पाए जाएंगे, यानी कि प्राइमरी कंज्यूमर्स, तो उनमें भी ज़्यादातर ऐसे एनिमल्स जिनको आप यानी ह्यूमन बीइंग मिल्क के लिए और अदर प्रोडक्ट्स के लिए अपने साथ रखते हैं, उनकी रियरिंग करते हैं, उन एनिमल्स के ओवरग्रेजिंग करने के कारण, वो घोड़े हो सकते हैं, वो गाय हो सकती हैं, बकरियां हो सकती हैं, इनके ओवर ग्रेजिंग की वजह से भी जो ग्रास लैंड है खास तौर पे वो डेजर्टिफिकेशन की तरफ बढ़ता हुआ देखा जाता है। और forest एरिया में भी अगर इस तरह की ओवरग्रेजिंग आसपास में देखी जाएगी तो उसमें भी इकोलॉजिकल बैलेंस थोड़ा बिगड़ता हुआ नजर आता है, because things are inter related. Shifting cultivation या झूम कल्टीवेशन जो कि नॉर्थ ईस्ट में भारत में कुछ हिस्सों में प्रैक्टिस किया जाता रहा है, और इसके अलावा मलेशिया, इंडोनेशिया और उसके आसपास की जो बेल्ट है जकार्ता, सुमात्रा वाली, वहाँ पर भी इसका प्रैक्टिस होता रहा है। इसमें क्या करते हैं, इसमें ट्रीज को स्लैश एंड बर्न टेक्निक से मतलब जला देते हैं काट करके, और वहाँ पर जो राख इकट्ठी होती है उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यूज आ जाती हैं बिकॉज ऑफ द बर्निंग। वो जो मिनरल्स थे स्टैंडिंग स्टेट के अंदर या स्टैंडिंग क्रॉप के अंदर वो वापस से मिट्टी में मिल जाते हैं जलने की वजह से। तो कुछ साइकिल्स तक, दो तीन सालों तक वहाँ पर अच्छी फसल निकलती है, और कुछ के बाद ऐसा होगा कि फसल जो है वो बहुत अच्छा प्रोडक्शन नहीं देती, तो लोग वहाँ से शिफ्ट कर जाते हैं और same slash and burn technique को कहीं और अप्लाई करते हैं। और ऐसा करने की वजह से जो forest है वो रीग्रो हो, हो पाने में ज़्यादा समय लेगा। वनस्पत क्या होता है कि शिफ्टिंग कल्टीवेशन की जो साइकिल है वो इतने तेज़ी से चल रही होती है आजकल कि जो forest की रीग्रोथ है उतना टाइम उसको मिल नहीं पाता, और ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन की वजह से बहुत सारे forest को नुकसान पहुंचाने पहुँचाया जाता है, ऐसा कहा जाता है। हालाँकि शिफ्टिंग कल्टीवेशन बहुत बुरा ही है ऐसा कई लोग नहीं मानते, लेकिन ये एक थ्रेट ज़रूर है forest resources के लिए। तो डिफॉरेस्टेशन की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मेन कॉज क्या है डिफॉरेस्टेशन का, जैसे मैंने पहले ही बताया, एग्रीकल्चर का expansion, urbanisation, industrialisation, excess commercial use of timber, fuel wood and other forest products and cattle grazing. तो ये सब डिफॉरेस्टेशन के मेजर कॉजेज हैं। Cattle grazing has expanded open forest areas. तो अब क्या होता है कि जो कैटल ग्रेजिंग है, जो ओपन forest एरिया है वहाँ पर फैल जाता है, और एक्सेसिव ग्रेजिंग की वजह से लैंड डिटेरियोरेशन हमें देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि सॉइल इरोजन हो रहा है, suppression of regen suppression of regeneration of useful tree species भी हमें देखने को मिलेगा। यानी जो नई ट्रीज उग ही रही होंगी, सैपलिंग स्टेज में होंगी, वो जानवर हो सकता है उन्हें खा जाए, तो उनका रीजनरेशन रुक जाता है काफी हद तक या सप्रेस हो जाता है। तो ये भी एक बड़ा इशू है, डिफॉरेस्टेशन का एक कॉज बन जाता है। इसी के साथ साथ शिफ्टिंग कल्टीवेशन जिसकी हमने चर्चा की, वो भी डिफॉरेस्टेशन का एक कॉज है। तो डिफॉरेस्टेशन से और क्या हो रहा है? डिफॉरेस्टेशन से इंक्रीज्ड सॉइल इरोजन हमें देखने को मिलेगा और डिक्रीज्ड सॉइल फर्टिलिटी भी देखने को मिलेगी। जो सूखे एरियाज हैं वहाँ डिफॉरेस्टेशन जो है वो फॉर्मेशन ऑफ डेजर्ट्स यानी डेजर्टिफिकेशन का कॉज बन सकता है।
डिफॉरेस्टेशन जो होता है वो एक्सटिंक्शन ऑफ प्लांट और एनिमल स्पीशीज और साथ साथ में माइक्रोबियल स्पीशीज के एक्सटिंक्शन का भी कारण बन सकता है। इसी के साथ साथ डिफॉरेस्टेशन जो है वो इंड्यूस करता है रीजनल और ग्लोबल क्लाइमेट चेंज को भी, और जनरली रेनफॉल डिक्लाइन कर जाएगी ऐसे एरियाज में जहां पर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, और साथ साथ में ड्रॉट के केसेस ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो डिफॉरेस्टेशन कंट्रीब्यूट करता है ग्लोबल वार्मिंग को by releasing stored carbon into the atmosphere. जो forest के अंदर आप जानते हो कि कार्बन फिक्स हो जाता है, CO2 जो होता है वो फिक्स हो जाता है कार्बोहाइड्रेट में और वो प्लांट्स के पार्ट के तौर पर वहाँ रहता है, और आप उसको अब डिफॉरेस्टेशन करके वहाँ से ले जा रहे हो, उसको कहीं अगर जला रहे हो फ्यूल वुड के तौर पे, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जा रही है ग्रीन हाउस गैस के रूप में एटमॉस्फेयर में और ग्लोबल वार्मिंग का कारण बन रही है। तो अब बात करते हैं forest कंजर्वेशन और मैनेजमेंट की। तो extensive planting of trees through afforestation programme. अगर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है तो आप क्या करो, एफॉरेस्टेशन कर दो। तो इसकी वजह से जो forest का जो कवर है डिमिनिश हो रहा है उसको हम बचा सकते हैं। हालांकि एक चीज़ हमें याद रखनी चाहिए कि जो नेचुरल forest बनने का जो प्रोसेस है वो सक्सेशन के द्वारा नेचुरली होता है और उसमें बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके से forest एक इकोसिस्टम के तौर पर डेवलप होता है। लेकिन अगर आप कहो कि एफॉरेस्टेशन करें हम और हम कुछ प्लांट्स ग्रो करा दें वहां ले जा करके, तो इस आर्टिफिशियल मेथड के बाद जो forest बनेगा वो उतना रेजिलिएंट नहीं होता या उतना सेल्फ सस्टेनिंग नहीं होता जितना कि एक नेचुरल forest होता है। तो नेचुरल फिनोमेना से बने हुए forest को नष्ट करना तो आसान है, लेकिन उसको रीग्रो करा पाना बहुत मुश्किल है। एफॉरेस्टेशन से आप ट्रीज ग्रो करा सकते हैं शायद, forest नहीं। तो To achieve these goals, the following forestry programs uh, can be integrated. तो ऐसे फॉरेस्ट्री प्रैक्टिसेस को हम इंटीग्रेट कर सकते हैं। इनमें पहला है प्रोटेक्शन और कंजर्वेशन फॉरेस्ट्री, मतलब यहाँ पर हम कंजर्वेशन कर रहे हैं, तो ऐसे forest जो ऑलरेडी मौजूद हैं उनको हम प्रोटेक्ट कर लें, उनको और कटने ना दें। तो एक अच्छा तरीका है ये प्रोटेक्शन फॉरेस्ट्री का या कंजर्वेशन फॉरेस्ट्री का, हम इस तरीके से forest को बचा सकते हैं। दूसरा है प्रोडक्शन और कमर्शियल फॉरेस्ट्री, ऐसे ट्रीज और ऐसे प्लांट्स को हम वहां पर ग्रो कराएं जिनसे हमें कुछ कमर्शियल बेनिफिट भी मिलता हो, और उसको इस तरीके से ग्रो कराएं कि उसके जो प्रोडक्ट लेने का जब टाइम हो तब तक नए फसल को भी हमने वहां पर रीजनरेट कर लिया हो। तो इसमें हम फ्रूट्स और timber आदि के जो प्लांट्स होते हैं उनको ग्रो करा सकते हैं। तो इसको इसलिए हम कह रहे हैं प्रोडक्शन और कमर्शियल फॉरेस्ट्री, इसका मेन जो उद्देश्य है वो कहीं ना कहीं कमर्शियल।
तो प्रोटेक्शन या कंजर्वेशन फॉरेस्ट्री में recoupment of flora and fauna of the degraded forest, जैसे कि नेशनल पार्क्स और सेंचुरीज में होता है, we are just doing the recoupment और बस बचा रहे हैं उसको, हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं। वहीं प्रोडक्शन और कॉमर्शियल फॉरेस्ट्री में जैसे मैंने बताया कि it aims to fulfil the commercial demands without causing denudation of denudation of the natural forest. तो डिन्यूडेशन का मतलब है कि पूरी तरह से जंगलों को साफ करना। तो जंगलों को साफ किए बिना, नेचुरल forest को साफ किए बिना, हम साफ करने का मतलब है काट करके साफ कर देना, ठीक है, झाड़ू लेकर साफ नहीं कर रहे, आरी लेकर साफ कर रहे हैं। तो without causing denudation of natural forest यहाँ पर हम कॉमर्शियल डिमांड को फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। सोशल फॉरेस्ट्री और एग्रो फॉरेस्ट्री प्रोग्राम्स भी प्रोडक्शन और कॉमर्शियल फॉरेस्ट्री के अंदर आते हैं। सोशल फॉरेस्ट्री क्या है? It aims to plant trees and shrubs on all unused and fallow land to provide fuel wood, fodder etcetera, thereby reducing pressure on existing forest. तो जो भी आम तौर पर ऐसा अनयूज्ड या फेलो लैंड है जहां पर हमने खेती नहीं कर रखी, या फिर जो स्कूल है, कॉलेजेस हैं, रेल साइड है, रोड साइड है, उनके आसपास ट्रीज लगा सकते हैं। और जैसे एग्जांपल भी हमने दिया, अनयूज्ड फार्म लैंड्स हो सकता है, कम्युनिटी लैंड हो सकता है, रोड और रेल साइड्स हो सकते हैं, इनके आसपास हम सूटेबल इंडिजिनस और exotic tree species whatever suitable वो लगा सकते हैं। कोशिश करनी चाहिए कि इंडिजिनस प्लांट्स लगाएं और एग्जॉटिक का भी यूज़ किया जा सकता है, प्रोवाइडेड कि वो कोई ऐसी एलियन स्पीशीज ना हो या इन्वेजिव स्पीशीज ना हो जो आसपास के इकोसिस्टम को तहस नहस कर दे। Agroforestry. It includes a variety of land use where woody species are grown in combination with herbaceous crops. तो जो क्रॉप्स है उसके साथ साथ में हम कुछ वुडी ट्रीज को भी ग्रो करते हैं, either at the same time और इन टाइम सीक्वेंस। हो सकता है कि साइमल्टेनियसली लगा रहे हैं और हो सकता है कि पहले क्रॉप्स ग्रो करें फिर प्लांट्स यानी ट्रीज ग्रो करें। इस तरीके से हम इसको सीक्वेंस में भी कर सकते हैं। तो इसके एग्रो फॉरेस्ट्री के बहुत सारे तरीके हैं, अपने आप में एक पूरा सब्जेक्ट है ये। एग्जाम्पल देखते हैं, टोंगिया टोंगिया सिस्टम जैसे होता है। It involves growing agricultural crops between rows of planted trees. तो प्लांटेड ट्रीज हैं, उसके बीच बीच में हम क्या कर रहे हैं, टोंगिया सिस्टम के अंदर क्रॉप्स को भी ग्रो करा देते हैं। The well known shifting cultivation और jhum, An agroforestry system widely practiced in the northeastern region of the country involves felling and burning of forest, followed by cultivation of crops for few years and abandoning cultivation to allow forest regrowth. तो अगर इस तरीके से देखा जाए तो एग्रोफॉरेस्ट्री के टर्म्स में झूम कल्टीवेशन अच्छा है, लेकिन मैंने पीछे के स्लाइड में आपको कहा कि ये खतरा भी हो सकता है forest के लिए। वो तब होगा जब जो लास्ट वाला पॉइंट है, लास्ट वाला जो पॉइंट है कि cultivation of crops for few years and abandoning cultivation to allow forest regrowth. लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि ये जो forest रीग्रोथ है उसका टाइम काफ़ी ज़्यादा होगा, लेकिन जब आप एक एरिया से दूसरे एरिया में शिफ्ट कर रहे हो कल्टीवेशन को तो वो कम ड्यूरेशन में कर जा रहा हो, तीन साल चार साल व्हाटसोएवर द केस में भी। और ऐसे केसेस में डिस्ट्रक्शन ऑफ forest का रेट ज़्यादा है as compare to forest regrowth, और इसलिए कंसर्न का विषय बन जाता है झूम कल्टीवेशन कई बार। हालांकि ये एक तरीके से एक अच्छा सिस्टम भी हो सकता है forest के रीग्रोथ या रिकंस्ट्रक्शन को अगर हम इस तरीके से मैनेज कर पाए तो। forest और वाइल्ड लाइफ के कुछ लॉज भी भारत में लाए गए जो भारत में forest के लिए और वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन के लिए काम करते हैं। अब forest एक्ट जो 1927 का था, इसमें forest को बचाना कोई भी पर्पज़ नहीं था, वो अंग्रेज़ों ने इसलिए बनाया था ताकि वो अपने बेनिफिट के लिए forest रिसोर्सेज को यूज़ कर सकें या एक्सप्लॉइट कर सकें। हालांकि भारत आज़ादी के बाद जो फिर जो बाद में रूल्स रेगुलेशंस बने वो काफ़ी हद तक फिर वो forest सेंट्रिक हो चुके थे। तो ये हुई आज जो हमने बात की forest रिसोर्सेज की। आने वाले वीडियो में जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम वाटर रिसोर्सेज और उसके कंजर्वेशन की बात करेंगे। आई होप आपको आज ये बातें समझ में आई होंगी। अगर आपको कोई डाउट है या कोई प्रॉब्लम है, कोई इशू है आज के इस लेक्चर में, तो आप उसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं उसको अगले वीडियोस में या कमेंट करके आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।